BTech, BCom, BA, BSc, India और विश्व भर में कई सब्जेक्ट्स हैं जिन पे ग्रेजुएशन और डॉक्टरेट प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं, लेकिन आपने कभी बैचलर ऑफ इन्वेस्टिंग या मास्टर्स ऑफ इन्वेस्टिंग डिग्री के बारे में नहीं सुना होगा, क्योंकि इन्वेस्टिंग करके अपना वेल्थ कोई भी ग्रो कर सकता है। ये आसान नहीं है, लेकिन सही डायरेक्शन के साथ कोई भी इस नॉलेज को अक्वायर कर सकता है। नमस्कार, मेरा नाम Shankar Nath है और स्वागत है आपका ET Money के एक नए इन्वेस्टिंग फॉर beginners वीडियो में, जहां एक तरफ कोई एकेडमिक कोर्स नहीं है, दूसरी तरफ इन्वेस्टिंग एक लाइफ लॉन्ग लर्निंग एक्सरसाइज है। अब इन्वेस्टिंग पे तो हज़ारों किताबें लिखी गई हैं, लेकिन एक इन्वेस्टर को ध्यान में रखते हुए हमने तीन बुक्स को इस वीडियो के लिए चुना है। हमने ये ध्यान में रखा है कि ये किताबें पढ़ने में आसान होनी चाहिए, आपको कॉन्सेप्ट समझ आनी चाहिए और बुक्स के ऑथर खुद रिनाउंड इन्वेस्टर्स होने चाहिए। और वो तीन किताबें हैं, पहला Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki, दूसरा Learn to Earn by Peter Lynch और हमारा तीसरा पिक है the Dhandho Investor by Mohnish Pabrai. इन तीनों किताबों की टीचिंग्स काफ़ी अलग है और एक अच्छा इन्वेस्टर बनने के लिए ज़रूरी है कि आप अपना डेप्थ और विड्थ ऑफ नॉलेज दोनों को एक्सपैंड करें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। Rich Dad Poor Dad एक स्टोरी है जिसमें Robert Kiyosaki ने दो कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस किया है, उनके पुअर डैड और उनके Rich Dad. इस किताब में लोगों के एटीट्यूड अबाउट मनी और how to achieve financial freedom पे एम्फेसिस दिया गया है। पुअर डैड और Rich Dad के मनी से रिलेटेड थॉट प्रोसेस काफ़ी अलग थे। पुअर डैड कहते थे कि मनी एक हाई पेइंग और सेफ जॉब से कमाया जाता है और वही मनी एवरीडे एक्सपेंसेस में इस्तेमाल होता है। लेकिन Rich Dad ऐसा नहीं सोचते थे। Rich Dad के लिए मनी का रोल है एसेट्स खरीदना, जो आपके लिए और भी ज़्यादा मनी कमा के दे सकता है। Robert Kiyosaki ने अपने बुक में Rich Dad से मिली इन लर्निंग्स को इंडिविजुअल फाइनेंशियल फ्रीडम का सबसे इंपॉर्टेंट फाउंडेशन कहा है। रॉबर्ट कहते हैं कि लोग एसेट्स और लायबिलिटीज़ के मतलब में काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। उनके हिसाब से एसेट्स वो हैं जो आपके पॉकेट में पैसे डालता है और लायबिलिटीज़ वो हैं जो पॉकेट से पैसा निकालते हैं। जैसे एक घर, अज्यूम करते हैं कि आपने एक सेकेंड होम लिया है जिस पे आप ईएमआई भर रहे हैं। अब पुअर डैड का डेफिनेशन कहता है कि घर मतलब एसेट, बट Rich Dad के हिसाब से घर एक एसेट नहीं लायबिलिटी होता है। वो इसलिए क्योंकि वो घर आपके लिए कुछ कमा के नहीं दे रहा है, उल्टा आपके पॉकेट से सिर्फ पैसे निकाल रहा है। बट हाँ, अगर ये घर आपने रेंट पे लगाया होता और रेंट ईएमआई से ज़्यादा होता तो डेफिनेटली इस घर को हम एसेट बोलते। Robert Kiyosaki का लर्निंग तो क्लियर है, रिच बनना है तो एसेट्स अक्वायर करो, लायबिलिटीज नहीं। Rich Dad Poor Dad में टैक्स से रिलेटेड सेक्शन मेरा फेवरेट चैप्टर है। याद रखिए, रॉबर्ट ने पूरे बुक में हमें एक सैलरीड इंडिविजुअल से एक बिजनेसमैन या इन्वेस्टर की तरफ मूव करने का सजेशन दिया है।
वो कहते हैं कि गवर्नमेंट खुद बिजनेसमैन को सैलरीड लोगों से फेवरेबल टैक्स बेनिफिट देती है। आइए इससे थोड़ा डिटेल में समझते हैं। एक सैलरीड एम्प्लॉय का पर्सनल बजट कैसे बनता है? लेट्स से आप सौ रुपये कमाते हैं। सबसे पहले गवर्नमेंट इन सौ रुपये पे टीडीएस काट लेती है। चलिए अज्यूम करते हैं कि आप 30 परसेंट टैक्स स्लैब में हैं, तो टैक्स पे करने के बाद आपके पास सत्तर रुपये बच जाते हैं अपने बाकी एक्सपेंडिचर के लिए। अब देखिए एक बिजनेसमैन का अकाउंटिंग कैसे डिफरेंट होता है। फिर से सौ रुपये के रेवेन्यू से शुरू करते हैं। डिफरेंस ये है कि गवर्नमेंट इस स्टेज पे टैक्स कट नहीं करता है और बिजनेस को पहले अपने एक्सपेंसेस को पे करने का मौका देता है। यानी कि सौ रुपये पे आपने सत्तर रुपये खर्चे, तो बाकी बच गए तीस रुपये। गवर्नमेंट के टैक्स रूल्स के हिसाब से आपका टैक्स इन तीस रुपये पे लगता है, ना कि सौ रुपये पे जो एक इंडिविजुअल के केस में लगता है। तो अगर वही तीस परसेंट अज्यूम किया जाए तो बिजनेस पे केवल नौ रुपये का टैक्स लगा है, जबकि एक सैलराइड एम्प्लॉय पे तीस रुपये का टैक्स लगा है। तीस माइनस नौ, इसका मतलब है कि एक बिजनेस ने इक्कीस रुपये बचाए। Rich Dad Poor Dad एक बहुत ही रीडेबल किताब है जो आसान भाषा में लिखी हुई है और इसमें कई इंपॉर्टेंट मनी से रिलेटेड प्रिंसिपल्स को समझाया गया है। Learn to earn के ऑथर हैं Peter Lynch, जिनको दुनिया का best performing mutual fund manager कहा जाता है। उनका रिकॉर्ड आज भी कायम है, जब उन्होंने तेरह साल में उनतीस परसेंट का एनुअल रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को दिया। यानी अगर आपने दस हज़ार डॉलर इस फंड में 1977 में डाले होते तो 1990 तक दस हज़ार डॉलर्स बढ़ के दो लाख तिहत्तर हज़ार डॉलर बन गए होते। अपने बुक में Peter Lynch कहते हैं कि सबको इन्वेस्टमेंट जल्द से शुरू कर देना चाहिए और किसी सही टाइम या किसी पर्टिकुलर एज के लिए वेट नहीं करना चाहिए। बुक में वो स्पेशली यंग इन्वेस्टर्स को मोटिवेट करते हैं कि वो स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें एज कंपेयर टू बॉन्ड्स, क्योंकि लॉन्ग टर्म में स्टॉक्स बॉन्ड से बेटर परफॉर्म करते हैं। स्टॉक्स में ऊपर नीचे तो होता ही है, बट एक लंबी अवधि या लॉन्ग टर्म में देखें तो stocks nine out of ten times bond से आगे ही रहते हैं। पीटर ने म्यूचुअल फंड और डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, जिसे हम इंडिया में सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान या एसआईपी कहते हैं, उस पर भी काफ़ी फोकस किया है। वो ये भी कहते हैं कि अच्छा वेल्थ कमाने के लिए beginners को इन्वेस्टिंग म्यूचुअल फंड से शुरू करना चाहिए और एसआईपी को कई सालों तक कंटिन्यू रखना चाहिए। मतलब आज तक तो हमने सुना था टाइम इज मनी, लेकिन Peter Lynch का कहना भी सही है, टाइम मेक्स मनी। साथ ही साथ पीटर कहते हैं कि गलतियां करना इन्वेस्टिंग का एक पार्ट है। बड़े से बड़े इन्वेस्टर्स गलतियां करते हैं और उनसे सीखते भी हैं। वॉरेन बफेट को ही ले लीजिए, कुछ 20 से 25 साल पहले उन्होंने एयरलाइन स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया था। अब खुद वॉरेन बुफे के हिसाब से ये एक बड़ा मिस्टेक था, क्योंकि एयरलाइंस के इकोनॉमिक्स कुछ ज़्यादा ही डिफिकल्ट होते हैं। देखिए ना, एयरलाइंस में कंटिन्यूस कैपिटल लगता है, कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस भी हाई होता है, एयरलाइन टिकट्स का प्राइस पिछले 20 सालों में नहीं बढ़ा है। ओवरऑल learn to earn एक प्योरली beginners बुक है और कई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को ऊपर ऊपर से एक्सप्लेन करती है। अगर आप ऑलरेडी थोड़ा बहुत इन्वेस्टिंग के बारे में जानते हैं और म्यूचुअल फंड्स और स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं तो इस बुक को आप Peter Lynch के one up on Wall Street से भी रिप्लेस कर सकते हैं, जो एक एडवांस्ड बुक है।
The dhandho investor एक ब्यूटीफुली रिटन बुक है जिसके ऑथर हैं मोनीश पाबराय। उनके बुक के इंपॉर्टेंट टेकअवे से पहले देखते हैं कि वर्ड धंधो का क्या मतलब है।
The, the literal translation of the word dhando means business, uh, but the way the Gujaratis use it, what it means is it's a, it's a way of doing business where you basically have upside with almost a non-existent downside, and um, which is the key to investing.
Mohnish Pabrai एक अच्छे राइटर के अलावा एक वेल रिस्पेक्टेड फंड मैनेजर भी हैं जो 600 मिलियन डॉलर से ज़्यादा के एसेट्स मैनेज करते हैं। 1973 के आसपास जब गुजराती बिजनेसमैन अफ्रीका से अमेरिका पहुंचे तो उन्होंने देखा कि अमेरिका में इकोनॉमिक रिसेशन चल रहा है और कई मोटेल्स अच्छे डिस्काउंट में अवेलेबल हैं। ये देखकर इन पटेल बिजनेसमैन ने अपना धंधो दिमाग लगाया। अब देखिए, मोटेल्स में 10 से 15 रूम्स होते हैं। मोटेल खरीदने के बाद हमारे पटेल बिजनेसमैन और उनके फैमिली ने एक से दो रूम्स में अपना घर बना लिया और बाकी रूम्स को रेंट पे दे दिया। अब मोटेल चलाने के लिए ज़्यादा स्टाफ की भी ज़रूरत नहीं होती और उनके परिवार वालों ने ही काफ़ी काम मैनेज कर लिया, जैसे reception, room cleaning, cooking, laundry etcetera. और इन सेविंग्स की वजह से पटेल्स के मोटेल्स काफ़ी कम कॉस्ट पे ऑपरेट करते थे और इसी लो कॉस्ट का इन धंधो बिजनेसमैन ने फ़ायदा उठाया और अपने रूम्स के रेंट को गिरा दिया, जिससे ज़्यादा लोग उनके मोटेल्स में आने लगे और उनका ऑक्यूपेंसी हमेशा हाई रहने लग गया। ये लो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस बन गया पटेल्स का कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। और मोनीश पाबराय ने अपने बुक में इसी पॉइंट पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस किया है कि जब आप किसी भी बिजनेस या कंपनी में इन्वेस्ट करें तो उनके कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को ज़रूर परख ले, क्योंकि जितना बड़ा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है उतना ही वैल्यूएबल वो बिजनेस भी है। The dhandho investor में मोनीश पाबराय कहते हैं कि जब सिचुएशन आपके फेवर में हो तो बेट बड़ा करना चाहिए और बाकी टाइम बिल्कुल चुप रहना चाहिए। टेस्ट क्रिकेट के लैंग्वेज में बोले तो हर बॉल पे रन लेने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे बॉल्स पर डिफेंस खेलिए और जब कोई ख़राब बॉल आए तो बाउंड्री मार लीजिए। पटेल्स ने भी कुछ ऐसा ही किया। जब उन्हें मोटेल्स खरीदना था तो उन्होंने लोन का इस्तेमाल किया जिसमें 5% उन्होंने डाला और बाकी 95% बैंक्स ने दिया। अब क्योंकि उनका इन्वेस्टमेंट सिर्फ 5% का था, अगर मोटेल्स चला तो उन्हें बहुत सारा फ़ायदा होता और अगर नहीं चला तो उनका सिर्फ 5% का लॉस होता। मोनीश पाबराय ने इन सर्कमस्टांसेस को अपने बुक में कहा है, heads I win, tails I don't lose much. और ये selective hitting strategy Mohnish Pabrai अपने फंड्स में भी डिप्लॉय करते हैं। इनफैक्ट मैं रेकमेंड करूंगा कि आप मिस्टर पाबराय के पॉडकास्ट चाय विद पाबराय को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाथों हाथ ET Money YouTube channel पे भी सब्सक्राइब कर लें, जिसमें हम हर हफ्ते इन्वेस्टिंग से रिलेटेड इसी तरह के इंटरेस्टिंग लर्निंग्स एंड कंटेंट लेके आते हैं।
दुनिया के सारे बड़े इन्वेस्टर्स की एक कॉमन ट्रेट यही रही है, वो सारे बहुत एविड रीडर्स होते हैं और investing, industry, sectors, companies, tax laws और अनेक चीज़ों के बारे में अपने आप को हमेशा अपडेटेड रखते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और हम मिलेंगे आपसे अगले हफ्ते एक नए वीडियो के साथ ET Money YouTube channel पे। धन्यवाद।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.